तो आज किस वीडियो में हम एलसी हम फाइंड आउट करना सीखेंगे 33 & 66 का बाय डिवीजिन मेधर्ड आपको पता है इस मेधर्ड के तुरू हम जब भी ऐलसी हम फाइंड आउट करते हैं तो जितनी भी वैल्योज होती हैं उन्हें हमें एक साथ कंप्लीटली डिवाइड करना होता है ठीक है तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इन में से क्या कोई वैल्योज टू से कंप्लीटली डिवाइड हो सकती है अगर किसी भी नंबर के लास्ट में एवन नंबर जैसे के टू फॉर सिक्स एट या पर जीरो तो वह वैल्योज बशुक्तरी हो सकती है हमें थी प्रिवाइड हो सकती हातीener strain अगर है नहीं कि अक झाल में हिंगए काह है इसे गालं कर लिया और जो वैल्योज टूबाइड हो सकती तोसे हमने में आर्ज़ा सब्सक्री अभी से डवाइड हो रहां है रही इसे हमनें 2 से डिवाइड करना है तू के डेविल में 6 आता है 3 पे और 2 के डेविल में 6 आता है 3 अचुक ए तू के बाद इस नेक्स जमब में हम चैक करते हैं 3 थें and 3 times 1 is 3 ठीक है यहां पर भी हमारे पास 33 है यानिके 3 के डिविल में 11 प्राइम नंबर है प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जिनके स्रिवर सिर्फ दो ही फैक्टर होते हैं एक 1 और दूसरे बहोते हैं 11 से बाइम से डिवाइब होगा इसलिए हमने 11 को 11 से डिवाइब करना है 11 x 1 is 11 and 11 x 1 is 11 अब हमें फाइंड आओ करना है LCM means least common multiple इन दोनों का इन दोनों का वो multiple फाइंड आओ करना है जोके इन दोनों के tables में आता है और सबसे चोटा है उसके लिए हम क्या करेंगे जिन नंबर से हमने डिवाइब किया है उन सब को करना है हमें multiply वो है 2 x 3 x 11 2 x 3 is 6 and 6 x 11 is 66 यहां हमारा LCM आचोका है 66 यानि कि 33 and 66 का जो least common multiple है वो है 66 इससे मजीद छोटा है इन दोनों में कोई और सेम multiple नहीं है इससे बड़े और हो सकते हैं लेकिन हमें LCM में चाहिए होता है least common multiple है और हमारा answer जो है आचोका है I hope कि वीडियो आपको अच्छे से समा जाएए अगरी वीडियो को पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें इसलिए बहुत जल मिलती हैं भी नेक्स वीडियो में अपने बहुत ख्याल लगिएगा अल्ला आफिस